हैलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल क्रेजी स्टडी by Vishal पर। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है विज्ञान के वह महत्वपूर्ण प्रश्न जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और जो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न रखते हैं, जिनकी आपको नॉलेज हो भी सकती है और नहीं भी है। दोस्तों इस वीडियो में जो क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं उनका जो लेवल है वो काफ़ी अच्छा लेवल है। ऐसा नहीं है कि कोई लो लेवल के क्वेश्चन उठा लिए गए हैं। एक बार आप वीडियो को पूरी ज़रूर देखना, अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। दोस्तों ये जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं ये बेनिफिशियल हैं यूपीएससी के लिए, पीसीएस के लिए, एनटीपीसी के लिए, stenographer, SSC CGL, CHSL, MTS, MP चार एंड ऑल स्टेट पुलिस। ठीक है दोस्तों, तो आज से स्टार्ट कर रहे हैं हम अपनी साइंस सीरीज, जिसकी जो कि फर्स्ट वीडियो इसकी आई है साइंस सीरीज की। ठीक है दोस्तों, वीडियो का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, परमाणु शब्द किसने दिया था? तो दोस्तों जो परमाणु शब्द है ये डेमोक्रेटस ने दिया था, तो इसका राइट आंसर है डेमोक्रेटस। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रदरफोर्ड ने अल्फा प्रकीर्ण परीक्षण में किस रेडियो एक्टिव धातु का इस्तेमाल किया था? तो दोस्तों जो रदरफोर्ड है, जब उसने अल्फा प्रकीर्ण परीक्षण किया था तो उसने कौन से रेडियो एक्टिव धातु का परीक्षण किया था? दोस्तों काफ़ी लोग इसमें देखते ही गोल्ड पे आंसर लगा देंगे, लेकिन इसका आंसर गोल्ड नहीं है, इसका आंसर होगा पोलोनियम। यानी दोस्तों जब रदरफोर्ड ने अल्फा प्रकीर्ण परीक्षण किया था, जब उसने परमाणु की खोज की थी नाभिक की, तो उसने जो रेडियो एक्टिव धातु यूज़ किया था वो था पोलोनियम। ठीक है दोस्तों, उसने सोने की पत्ती तो यूज़ करी थी जिस पर उसने परमाणुओं से बमबारी करवाई थी, लेकिन जो धातु रखा था उसने वो था पोलोनियम। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, पेड़ विज्ञान के जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों जो पेड़ विज्ञान के जनक हैं वो है थियोफ्रास्टस, यानी इसका राइट आंसर था थियोफ्रास्टस, जो कि पेड़ विज्ञान के जनक माने जाते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है दोस्तों, बायोलॉजी का जनक किसे माना जाता है? दोस्तों जो बायोलॉजी का जनक है वह अरस्तु को माना जाता है, इसका राइट आंसर है अरस्तु। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दुनिया का सबसे कमजोर बल कौन सा है? तो दोस्तों जो दुनिया का सबसे कमजोर बल है वह है गुरुत्वीय बल, यानी दोस्तों जो ग्रेविटेशन है वो दुनिया का सबसे कमजोर बल है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें दोस्तों, दुनिया का सबसे मजबूत बल कौन सा है? तो दोस्तों जो दुनिया का सबसे मजबूत बल है वो है नाभिकीय बल, यानी दोस्तों जो नाभिक यानी परमाणु में जो परमाणु का जो नाभिक होता है उसमें जो बल होता है वह दुनिया का सबसे मजबूत बल माना जाता है। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर है नाभिकीय बल। दोस्तों क्वेश्चन का जो लेवल है वो आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन है इसमें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय बल में कौन-कौन से तत्व जुड़े होते हैं? तो दोस्तों जो नाभिकीय बल होता है उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जुड़े होते हैं, यानी दोस्तों जो बीच में नाभिक होता है हमारे, उसके अंदर जो बल होता है उस बल में नाभिक और प्रोटीन एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय त्रिज्या का एसआई मात्रक क्या है? तो दोस्तों जो नाभिकीय त्रिज्या, नाभिकीय त्रिज्या का मतलब है दोस्तों, मान लेते हैं ये हमारा नाभिक है और इसकी जो त्रिज्या है, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक, सिर्फ यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी जो त्रिज्या होती है, इसकी त्रिज्या क्या है? तो दोस्तों जो नाभिक के बीच की त्रिज्या है, पूरे परमाणु के बीच वाला नाभिक, इसकी जो त्रिज्या है वह है फर्मी, यानी इसका राइट आंसर है फर्मी। और इसकी त्रिज्या होती है दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर या फर्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसमें है वो है दोस्तों, निम्न में से कौन सी मानव शरीर की आंसू वाली ग्रंथि है? तो दोस्तों जो मानव शरीर की आंसू वाली ग्रंथि यानी जो आंसू उत्पन्न करती है आंखों में, वो है लैक्रिमल। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर है लैक्रिमल। लैक्रिमल जो है दोस्तों वो आंखों से रिलेटेड है। क्वेश्चन आया था कि कौन सी जो ग्रंथि है वह आंखों से संबंधित है, तो दोस्तों जो लैक्रिमल ग्रंथि है वह आंसुओं से संबंधित है और इसको हिंदी में लैक्रिमल ही कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है? तो दोस्तों जो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है वह है त्वचा। दोस्तों टोटल सात किलोग्राम की जो हमारी त्वचा होती है वह मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग मानी जाती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसमें है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन किससे मिलकर बने होते हैं? दोस्तों जो प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं ये क्वार्क से मिलकर बने होते हैं। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर है क्वार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें दोस्तों, निम्न में से कौन सा मूलभूत कण है? तो दोस्तों मूलभूत का मतलब होता है जिसकी आवश्यकता सबसे ज़्यादा है या जिसकी क्वांटिटी सबसे अधिक है। तो दोस्तों जो पूरा परमाणु होता है, परमाणु में जो मूलभूत कण होता है वह इलेक्ट्रॉन होता है, यानी जो पूरे परमाणु का मूलभूत कण है वो इलेक्ट्रॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह इलेक्ट्रॉन जो नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है उसकी कुल ऊर्जा क्या होती है? तो दोस्तों मान लेते हैं ये हमारा नाभिक है, ये हमारा पूरा बन गया परमाणु। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे हैं छोटे-छोटे इलेक्ट्रॉन। अब ये इलेक्ट्रॉन जो है वो इसके चारों ओर घूमते रहते हैं, चारों ओर घूमते रहते हैं इलेक्ट्रॉन। ठीक है दोस्तों, तो जब ये घूमेंगे तो इनकी जो कुल ऊर्जा होती है वो होती है ऋणात्मक, इसीलिए इनको दोस्तों माइनस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। यानी इनके ऊपर जो होता है ये माइनस का निशान होता है और इसको इस तरह दर्शाया जाता है इलेक्ट्रॉन को। ठीक है दोस्तों, तो जो इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा होती है वह ऋणात्मक होती है, इसका राइट आंसर है ऋणात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु त्रिज्या का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? दोस्तों जो परमाणु त्रिज्या, अब जैसे हम बना लेते हैं यहाँ पे परमाणु, पहले था कि नाभिकीय त्रिज्या जो कि सिर्फ इतनी थी, अब बात है परमाणु त्रिज्या जो कि यहाँ से इतनी हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये पूरा तो व्यास हो जाएगा, ये या तो ये वाली या ये वाली। ठीक है दोस्तों, तो परमाणु त्रिज्या जो होती है उसका ऐसा ही मात्रक एंगस्ट्रॉम होता है, यानी दोस्तों जो एंगस्ट्रॉम होता है वह परमाणु त्रिज्या होती है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इसकी जो पावर होती है वो होती है टेन की पावर माइनस टेन मीटर। ठीक है दोस्तों, टेन की पावर माइनस टेन मीटर, या फिर आप इसकी जगह एंगस्ट्रॉम लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के नियम के अनुसार एक कक्ष में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन होते हैं जिनका प्रचक्रण एक दूसरे के विपरीत होता है। तो दोस्तों जब पाउली का नियम था, पाउली का नियम ये कहता है कि एक कक्ष में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन होते हैं जिनका प्रचक्रण एक दूसरे के विपरीत होता है। अब इसका कहने का मतलब है दोस्तों, ये हमारा मान लेते हैं एक कक्ष है, अब यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन होगा, फिर एक इलेक्ट्रॉन ऐसे होगा, एक इलेक्ट्रॉन ऐसे होगा, एक इलेक्ट्रॉन ऐसे होगा, यानी एक कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन और जो दोनों हैं वह एक दूसरे के विपरीत होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सबसे लंबा अंग कौन सा है? तो दोस्तों जो मानव शरीर का सबसे लंबा अंग होता है वह छोटी आंत होती है और इसकी जो कुल लंबाई होती है वो होती है सिक्स पॉइंट टू फाइव से लेके सात मीटर तक ये हमारे शरीर में होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीनियल काय ग्रंथि मानव शरीर के किस अंग में होती है? तो दोस्तों जो पीनियल काय ग्रंथि होती है यह मनुष्य के मस्तिष्क में होती है। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर है मनुष्य का मस्तिष्क। अब दोस्तों मस्तिष्क में कौन कौन सी ग्रंथि होती है? एक होती है हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस जो है वह मनुष्य के ब्रेन में होती है। दूसरी होती है पिट्यूटरी ग्लैंड, यानी पिट्यूटरी ग्रंथि जो होती है पीयूष ग्रंथि, वह मनुष्य के मस्तिष्क में होती है। और तीसरी है पीनियल बॉडी, यानी पीनियल काय जो है वह भी मनुष्य के मस्तिष्क में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विद्युत का सुचालक होता है? दोस्तों जो विद्युत का सुचालक है वह होता है सारी धातुएं, यानी जितनी भी मेटल होती हैं वह सभी विद्युत की सुचालक होती हैं। मानव का शरीर, यानी दोस्तों जो मानव शरीर है वह भी विद्युत का सुचालक होता है। और दोस्तों जो साधारण पानी यानी नॉर्मल वाटर होता है वह भी विद्युत का सुचालक होता है, यानी उसमें इलेक्ट्रिसिटी जा सकती है, उसमें करंट पहुँच सकता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डी या सभी, यानी ये तीनों चीज़ें जो हैं वह विद्युत की सुचालक होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, सबसे अधिक घनत्व वाली धातु कौन सी है? तो दोस्तों जो सबसे अधिक घनत्व वाली धातु है वह है ऑस्मियम, यानी दोस्तों जो ऑस्मियम की डेंसिटी यानी घनत्व है वह सबसे अधिक है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीशे का अयस्क क्या है? दोस्तों जो शीशे का अयस्क होता है वह होता है गैलेना, यानी जो शीशा है पी इसका जो अयस्क है वह होता है गैलेना। और अगर मैं इसके फॉर्मूले की बात करूँ तो वो होता है F E two O three. ठीक है दोस्तों, F E two O three जो होता है वह शीशे का अयस्क होता है जिसको गैलेना कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये थे दोस्तों हमारे top 20 साइंस के क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, जो इम्पोर्टेंट है काफ़ी, इनमें से आपने कितने किए दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कितने क्वेश्चन आते थे। और अगर आप वीडियो पर नए हैं तो आप ये भी कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, इसमें क्या-क्या सुधार करने की ज़रूरत है। ठीक है दोस्तों, अगर आपके पास कोई और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो तो वह हमें ज़रूर भेजें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी आने वाली सारी साइंस की वीडियो, एनटीपीसी एग्ज़ाम की वीडियो, करंट अफेयर की वीडियो और जीके की वीडियो आपको सबसे पहले मिले। ठीक है दोस्तों।